हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका लेक्चर नंबर फाइव में। अभी तक अपन ने जो है वो ह्यूमन की फिजियोलॉजी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कर लिए थे। इसके पश्चात अपन ने एनिमल डाइवर्सिटी और मॉर्फोलॉजी जो है उनके पेपर देख लिए थे, और इससे ठीक पहले वाले लेक्चर में मैंने ह्यूमन रिप्रोडक्शन और रिप्रोडक्टिव हेल्थ जो है उनके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर जो हैं वो वीडियो Solution के रूप में आपको प्रोवाइड करवा दिए थे। तो CLC ने जो कमिटमेंट आपसे किया था 2013 से 2019 तक जो भी क्वेश्चंस आए हुए हैं NEET में उनका वीडियो Solution देने का, उसमें फिजिक्स का सारा पेपर अपलोड किया जा चुका है, केमिस्ट्री का कंप्लीट अपलोड किया जा चुका है, और अभी BIOLOGY जो है वो प्रोसेस में चल रहा है। कहने का मतलब इस संडे तक या नेक्स्ट जो टू और थ्री डेज हैं इनमें आपके पास कंप्लीट BIOLOGY का Solution जो है वो भी अचीव हो जाएगा। ओके, इसके अलावा एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको और देना चाहता हूँ। जैसा बच्चों की डिमांड है कि हमें पीडीएफ फाइल और भिजवा दीजिए इनकी, तो हम C L C live dot in पर रिसेंटली जो है प्रीवियस ईयर ये जो 2013 से 19 तक जो भी पेपर हुए हुए हैं NEET के, इनकी पीडीएफ फाइल भी अपलोड करने जा रहे हैं। ओके, आज अपन बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जूलॉजी पोर्शन का, Genetics, जहां से अप्रोक्सीमेटली अगर मैं 2013 से 19 की बात करूं 48 क्वेश्चन आए हुए हैं बच्चों। 48 क्वेश्चन का मतलब हो गया 16 में NEET दो बार हुआ था, 8 पेपर हो गए और 8 का डिवीजन यहाँ पर करता हूं मैं तो कितना आता है लगभग 8 क्वेश्चन जो हैं, आठ पंजे चालीस, छह अड़तालीस, हर साल जो है वो 6 क्वेश्चन जो है Genetics से आए हुए हैं। तो अप्रोक्सीमेशन में अगर बात करें तो 6 से 7 क्वेश्चन जो है ये टॉपिक अपने आप में कवर करता है। कहने का मतलब 360 नंबर की जो BIOLOGY आ रही है उसमें 8% अकेला जो है वो Genetics कवर अप कर जाता है। तो इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे से आप पढ़ें। आइए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 पर। पहला क्वेश्चन पढ़ें, if both the parents are carrier for thalassemia. हाँ जी, थैलेसीमिया नाम देखते ही अगर क्वेश्चन में आपको बताया भी नहीं गया है कि ये रिसेसिव है या डोमिनेंट है तो भी आपको पता होना चाहिए कि थैलेसीमिया कैसा है, ऑटोसोमल रिसेसिव ये कहलाता है। Thalassemia which is an autosomal recessive disorder, यहां पर मेंशन कर दिया, अगर मेंशन नहीं करता तो भी आपको याद रखना चाहिए ये बात। अगली बात, दोनों पेरेंट्स जो हैं वो कैरियर हैं इसके लिए, अफेक्टेड कोई भी नहीं है पेरेंट्स में। What are the chances of pregnancy resulting in an affected child, तो इनके जो प्रेगनेंसी का रिजल्ट बनेगा उसमें अफेक्टेड चाइल्ड होने की संभावनाएं कितनी है। क्या बताया है, पेरेंट्स कैरियर बताया ऑटोसोमल रिसेसिव के लिए। ऑटोसोमल रिसेसिव के लिए कैरियर कंडीशन क्या बनती है बच्चों, this one. Okay, अगर दोनों स्मॉल ए स्मॉल ए आ जाता तो, तो ये अफेक्टेड बन जाता, लेकिन यहाँ पर एक ही स्मॉल ए आ रहा है, दूसरा कैपिटल ए है, तो ये अपने आप को अफेक्टेड नहीं, ये कैरियर शो करेगा। ऐसी प्रेगनेंसी के रिजल्टेंट जो प्रोजेनी बनने की संभावना है वो कैसी है, एक इंडिविजुअल ऐसा बनेगा, दो इंडिविजुअल ऐसे बनेंगे, एक इंडिविजुअल ऐसा बनेगा। याद है ना चेकर बोर्ड मेथड, बिल्कुल।
प्रोजेनी जो बनेंगी उस प्रोजेनी के जीनोटाइप को पता करने के लिए चेकर बोर्ड मेथड, ए ए, यहाँ पर ए ए क्या क्या बन जाएगा, capital A capital A capital A small A capital A small A और स्मॉल ए स्मॉल ए। इसका मतलब एक इंडिविजुअल ऐसा, दो इंडिविजुअल जो है कैरियर फॉर्म बनेगी और एक इंडिविजुअल अफेक्टेड बनेगा। अपने से पूछ क्या रहा है, what are the chance of pregnancy resulting in affected child. तो चार चाइल्ड में से कितना, एक चाइल्ड ऐसा है जो अफेक्टेड बनेगा, मीन्स 25% चांस हो जाएगा। 25% ऑप्शन कौन सा है बच्चों, ऑप्शन नंबर 1। ओके, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number 2। Which Mendelian idea is depicted by a cross in which the F1 generation resemble both the parent? F1 जो है वो किसी एक से रिजेंबल करता, किसी भी एक पेरेंट से, तो, तो ये क्या कहलाता है, लॉ ऑफ डोमिनेंस कहलाता है। ठीक है, किसी से भी रिजेंबल नहीं करता, दोनों का इंटरमीडिएट बनता, तो बच्चों ये क्या कहलाता है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस कहलाता है। और यहाँ क्या बोल रहा है, by a cross in which F1 generation resemble both the parent, दोनों से मेल खाता है, इसका मतलब ये फिनोमिना क्या कहलाता है, कोडोमिनेंस कहलाता है। ऑप्शन देख लें आप, कोडोमिनेंस कहां पर है, दिस वन। ओके, तो आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें, question number 3, the incorrect statement. जी, जो भी नेगेटिव अप्रोच का क्वेश्चन हो उसको हाईलाइट जरूर कर दें आप, क्योंकि यहाँ पर सिली मिस्टेक होने की संभावनाएं बनी रहती हैं। The incorrect statement with regard to haemophilia, haemophilia के रेस्पेक्ट में इनकरेक्ट का पता करना है अपने को। It is a dominant disease, no, it is recessive X link disease ये कहलाती है। इसका मतलब ये क्या हो गया, गलत। इनकरेक्ट ही पूछ रहे हैं तो आंसर तो ये चला गया, लेकिन क्रॉस चेक करना पड़ेगा अपने को आगे की। A single protein involve in clotting of blood is affected. Haemophilia में एंटी हीमोफिलिक फैक्टर जो फैक्टर नंबर 8 है उसकी क्या हो जाती है, डेफिशिएंसी हो जाती है, तो इसकी वजह से हीमोफीलिया प्रोड्यूस होता है। लेकिन यहाँ पर एक एडिशनल इंफॉर्मेशन आप याद रखना, फैक्टर 8 की कमी होती है तो, तो हीमोफीलिया ए होगा, और फैक्टर 9 जिसको क्रिसमस फैक्टर के नाम से भी जाना जाता है उसकी अगर कमी हो जाएगी तो फिर हीमोफीलिया बी कंडीशन आ जाएगी। ठीक है, मोस्ट कॉमन कौन सी है, हीमोफीलिया ए कंडीशन कहलाती है। ओके, तो सिंगल प्रोटीन इन्वॉल्व होता है ब्लड क्लोटिंग में, एंटी हीमोफिलिक फैक्टर की क्या हो जाती है, डेफिशिएंसी। बात क्या है, सही। It is a sex linked disease, बिल्कुल सेक्स लिंक्ड, और वो भी कैसी, एक्स लिंक्ड रिसेसिव कहलाती है, बिल्कुल ठीक बात है। It is a recessive disease, तो कौन सा गलत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो इनकरेक्ट चला जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन पे मूव करें, question number 4। If two person with A B blood group marry and have sufficiently larger number of the child children, the children could be classified as A blood group भी है, A B blood group भी है और B blood group भी है, और रेशियो क्या है इन ब्लड ग्रुप का, this one. Modern technique of the protein electrophoresis reveals that Presence of both A and B type of protein in AB blood group individual, this is an example of. कहने का मतलब है बहुत सारी गोल गोल बातें कर ली और अल्टीमेटली एक छोटी सी चीज अपने से पूछना चाह रहा है, वो क्या कि जो मॉडर्न टेक्निक बनी है उसमें ए और बी टाइप ऑफ प्रोटीन जो है वो ए बी ब्लड ग्रुप में पाए जाते हैं। एंटीजन की बात कर रहा है, ठीक है, एंटीजन एंटीबॉडी की बात होगी यहाँ पर। तो दोनों प्रकार के प्रोटीन की प्रेजेंस देखी जाती है। ये किसका एग्जाम्पल है? तो ए बी ब्लड ग्रुप किसका एग्जाम्पल बनता है बच्चों? कोडोमिनेंस का एग्जाम्पल बनता है। अब इसमें देखें आप कहां पर है कोडोमिनेंस, दिस वन, ओके। तो आंसर क्या चला जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री। अब यहाँ एक समस्या और खड़ी होती है, कंप्लीट डोमिनेंस आप जानते हो, कंप्लीट डोमिनेंस का मतलब एफ वन इंडिविजुअल डोमिनेंट जो पेरेंट है उससे रिजेंबल करेगा, कंप्लीट डोमिनेंस कहलाया जाएगा, ठीक है। इनकम्प्लीट डोमिनेंस भी सभी जानते हो, इंटरमीडिएट बनेगा। लेकिन एक अनदर वर्ड आया है यहाँ पर, partial dominance. Partial dominance is another name of किसका? Incomplete dominance. इनकम्प्लीट डोमिनेंस कहो, पार्शियल डोमिनेंस कहो, सेमी जो है डोमिनेंस उसकी बात हो जाएगी, या फिर इंटरमीडिएट इनहेरिटेंस। ये चारों टर्म जो है एक के लिए ही काम में लिया जाता है। इनकम्प्लीट बोलो, पार्शियल बोलो, सेमी डोमिनेंस बोलो, या फिर इंटरमीडिएट इनहेरिटेंस। ओके, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Question number five, which of the following statement is not true? Incorrect की बात कर रहे हैं। Of the two gene that shows 50% recombination frequency, ठीक है, 50% रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी दर्शाते हैं, तो फिर उनके लिए कौन सा स्टेटमेंट ठीक नहीं है? आप इन चारों ऑप्शन को पढ़ोगे तो अपने को पता चलेगा। एक ऑप्शन ऐसा है, option number four, the gene are tightly linked. अगर टाइटली लिंक्ड केस बनेगा तो फिर रिकॉम्बिनेंट बनने की संभावनाएं नहीं होंगी। इसका मतलब इनकरेक्ट पूछ रहा है तो इनकरेक्ट कौन सा हो जाएगा? फोर हो जाएगा। बाकी के ऑप्शन भी मैं पढ़कर बता देता हूं आपको। The gene shows independent assortment, independent assortment दर्शाएगा तो मेंडेलियन मोनो हाइब्रिड डाई हाइब्रिड आपने देखा है, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट में जो रेशियो बनते हैं तो इसमें कंप्लीटली जो है एक इंडिविजुअल नहीं बनेगा, ठीक है। If the gene are present on same chromosome they undergo more than one crossover in every meiosis. Multiple crossover की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब मल्टीपल क्रॉसओवर में जो है दो होमोलोगस क्रोमोसोम है, उनके जो चार क्रोमेटिड्स हैं उनमें आपस में क्या हो सकते हैं, एक से ज्यादा क्रॉसिंग ओवर हो सकते हैं, ठीक है। एक से ज्यादा क्रॉसिंग ओवर होंगे तो पास पास होने वाले जो क्रॉसिंग ओवर हैं वो एक दूसरे एडजेसेंट क्रॉसिंग ओवर को क्या करेंगे, इनहिबिट करने का काम करते हैं, ठीक है। इसको क्या कहा जाता है, इंटरफेरेंस के नाम से जाना जाता है। Gene may be on different chromosome, कोई दिक्कत नहीं है, डिफरेंट क्रोमोसोम पर भी प्रेजेंट हो सकते हैं, अलग अलग क्रोमोसोम पर होंगे तो भी कंडीशन क्या आ सकती है, 50% रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी ऑब्टेन्ड हो सकती है, लेकिन टाइटली लिंक्ड रहेंगे तो 50% रिकॉम्बिनेंट नहीं बनेगा। टोटल कैसा बनेगा, पेरेंटल कॉम्बिनेशन बनेगा। ओके, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number six.
Select the correct statement regarding the haemophilia. गौर करना, हीमोफीलिया बार बार क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो हीमोफीलिया के रेस्पेक्ट में करेक्ट का पता करना है। Sex linked dominant, no dominant नहीं, कैसी है बच्चों, रिसेसिव है ये तो। It is sex linked recessive disease, बिल्कुल ठीक बात है, सेक्स लिंक्ड रिसेसिव है, ठीक है। The amino acid glutamic acid is replaced by किसके द्वारा, वेलिन के द्वारा। ये स्टेटमेंट पढ़ा तो आपको पता लगा कि एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है, लेकिन बच्चों किस डिसऑर्डर में है, सिकल सेल एनीमिया के केस में ये स्टेटमेंट आता है, हीमोफीलिया के लिए नहीं आता। तो ये भी गौर करना आप, स्टेटमेंट आपको पढ़ने से लगेगा कि हाँ ये तो एनसीईआरटी की लाइन है, ठीक है, लेकिन क्या इससे रिलेटेड है क्या हीमोफीलिया से? हीमोफीलिया से रिलेटेड नहीं है, यहाँ भी सिली मिस्टेक हो सकती है। ओके, तो ये स्टेटमेंट भी क्या हो गया हीमोफीलिया के लिए रॉन्ग हो गया, ठीक है। पहला रॉन्ग है, तीसरा रॉन्ग है। It is common in both male and female, male और फीमेल में दो, दोनों में इक्वली कॉमन नहीं होता है। फीमेल इसके लिए क्या होती है, कैरियर होती है। फीमेल में अगर हीमोफीलिक कंडीशन क्या बनती है, एक्स एच एक्स एच बनती है, तो आपको पता है कि ये एम्ब्रियोनिक कंडीशन के दौरान ही क्या हो जाती है, इसकी डेथ हो जाती है। क्लियर होगी? इसका मतलब है फीमेल कैसी देखी जाती है इस वाले केस में, कैरियर देखी जाती है, एक्स एच एक्स ये फॉर्म देखी जाएगी। तो करेक्ट पूछ रहा है, करेक्ट कौन सा हो गया, sex linked recessive disorder. Okay, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Question number seven, which of the following is not an example of trisomy. हाँ जी, ट्राइसोमी आप जानते हैं कौन सी कंडीशन है म्यूटेशन की, टू एन प्लस वन आया ना, two n plus one plus one हो जाता तो डबल ट्राइसोमी हो जाती, टू एन प्लस टू हो जाता तो इसको टेट्रासोमी कह देते, टू एन माइनस वन हो जाता कंडीशन क्या कहलाती, मोनोसोमी कहलाती। क्लियर? तो याद है ना यूप्लोइडी एन्यूप्लोइडी, एन्यूप्लोइडी में ये केस बनते हैं। क्लियर? यूप्लोइडी में तो पूरा का पूरा क्रोमोसोम का सेट ही गायब हो जाएगा, टू एन माइनस एन हो जाता है, टू एन प्लस एन हो जाता है, याद है ना जी। चले, not an example of trisomy. Down syndrome की मैं बात करूं तो ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम, ट्वेंटी फर्स्ट जो ऑटोसोम है उसकी ट्राइसोमी ये कहलाता है, ये तो करेक्ट है इसके लिए। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में अपन क्या देखेंगे, हाँ जी forty four plus X X Y ये कंडीशन अराइज हो जाती है। तो एक क्रोमोसोम बढ़ा है ना यहाँ पर, यहाँ पर भी अपन क्या बात कर रहे थे, एक क्रोमोसोम बढ़ने की बात कर रहे थे, ठीक है। तो ये बात भी क्या है, करेक्ट है, ठीक है। Variation in capsule size in dhatura, धतूरा की जो कैप्सूल साइज है उनमें वेरिएशन के कारण उनकी शेप जो है वो क्या होती चली जाती है, चेंज होती चली जाती है, ठीक है जी। ये कंडीशन क्या कहलाती है, टू एन प्लस वन, इस कंडीशन में शेप चेंज हो जाती है। टू एन इस केस में कितना होता है, twenty four plus one is equal to twenty five. इतना डिटेल में जाने की आपको आवश्यकता नहीं है, ये याद रखना है कि धतूरा में कैप्सूल साइज जो होती है उसमें वेरिएशन आना जो है वो किसका एग्जाम्पल है, ट्राइसोमी का एग्जाम्पल कहलाता है। एक क्रोमोसोम यहाँ पर भी बढ़ रहा है। टर्नर सिंड्रोम की अगर मैं बात करूं तो टर्नर सिंड्रोम बच्चों क्या होता है, forty four plus X zero condition क्या कहलाती है, टर्नर सिंड्रोम कहलाती है। ये ट्राइसोमी नहीं है, it is an example of monosomy.
समझ गए? इसका मतलब आंसर क्या चला जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर। ओके, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। देखें आप, पढ़ें इसको। Person with blood group A B is considered as universal recipient. O तो क्या कहलाता है? यूनिवर्सल डोनर, हाँ या ना? और ए बी क्या कहलाता है? Universal recipient. O universal donor क्यों है? क्योंकि उसके पास क्या नहीं पाया जाता है साहब, उसके पास प्रेजेंट नहीं होता है कोई भी एंटीजन, ठीक है। और A B blood group universal recipient क्यों है? क्योंकि उसके पास जो ब्लड प्लाज्मा है ए बी का, उस ब्लड प्लाज्मा में एंटीबॉडीज की प्रेजेंस नहीं देखी जाती है। एंटीजन की पोजीशन याद रखें आरबीसी की सरफेस पर, एंटीबॉडीज की पोजीशन याद रखें कहां पर? ब्लड के प्लाज्मा में। ए बी यूनिवर्सल रेसिपिएंट है क्योंकि इसमें कोई भी एंटीबॉडी नहीं होती। ओ यूनिवर्सल डोनर है क्योंकि इसमें कोई भी एंटीजन नहीं होता है। अब पढ़ लें स्टेटमेंट को। Both A and B antigen on RBC, RBC पर ए और बी एंटीजन तो होंगे but no antibody in the plasma. बिल्कुल ठीक बात है, जिसकी मैं बात कर रहा था कि ये यूनिवर्सल रेसिपिएंट क्यों बनता है, क्योंकि इसके प्लाज्मा में क्या नहीं पाई जाती है, कोई भी एंटीबॉडी नहीं होती। Both A and B antibody in the plasma, ये तो रॉन्ग स्टेटमेंट है, पाई नहीं जाती है कोई भी। No antigen on RBC, wrong statement, दोनों एंटीजन प्रेजेंट होते हैं एबी में तो। Both A and B antigen in the plasma, antigen plasma में नहीं होते, एंटीजन तो आरबीसी की सरफेस पर होते हैं। अंडरस्टूड? इसका मतलब आंसर क्या चला गया एट का? फर्स्ट। अगले क्वेश्चन पे मूव करें, question number nine. A man whose father was colour blind marriage a woman who had a colour blind mother and normal father. जैसा क्वेश्चन बोल रहा है ना वैसा वैसा करते जाएं आप। ए मैन, मैन मतलब एक्स वाई, हाँ या ना, whose father was colour blind, इसके फादर कैसे हैं? कलर ब्लाइंड है। कलर ब्लाइंडनेस कैसी है? एक्स लिंक्ड रिसेसिव कहलाती है, X C Y, father colour blind है, हाँ या ना। मैरिज ए वुमेन, एक वुमेन के साथ शादी होती है, किसकी? फादर की नहीं, इसकी, ए मैन की, क्योंकि क्वेश्चन किसके रेस्पेक्ट में है? ए मैन के रेस्पेक्ट में, समझ रहे हो ना, तो उल्टा मत कर देना इसको लेकर। हाँ भाई, शादी किसके साथ हुई? एक वुमेन के साथ, वुमेन मतलब एक्सेस कंडीशन, हाँ या ना। अब ये जो वुमेन है who had a colour blind mother, इस वुमेन की मदर कैसी है? Colour blind. Colour blind मतलब दोनों पर क्या आएगा? सी आएगा, हाँ या ना। एंड ए नॉर्मल फादर, और इसके फादर कैसे हैं? नॉर्मल है, ये कंडीशन बनेगी। इसका मतलब है इसके पास एक एक्स क्रोमोसोम का सोर्स तो फादर से बनेगा, समझ रहे हो आप। एक एक्स क्रोमोसोम कहां से आएगा? फादर से। अनदर एक्स क्रोमोसोम कहां से आएगा? मदर से। तो ये क्या बन जाएगी? कैरियर बन जाएगी। क्लियर होगी। अब क्या कह रहा है, what percentage of male children of this couple will be colour blind. इनके अगर बच्चों की मैं बात करूं तो वाई का इन दोनों से करवाता हूं मैं तो क्या बनता है? एक्स वाई, ये वाला क्रॉस, ठीक है, और एक्स सी वाई।
ये दोनों तो क्या बन गए, लड़के, हाँ या ना। बेटियों की अगर बात करूं तो इस एक्स का इन दोनों से करवा दूं तो एक्स एक्स और एक्स सी एक्स, ये दोनों क्या बन गई, बेटियां बन गई। चार बच्चे हैं, चार बच्चों में कलर ब्लाइंड की अगर बात करूं तो एक ही कलर ब्लाइंड है, इसका मतलब 25% चाइल्ड ही अफेक्टेड है, हाँ या ना। लेकिन क्वेश्चन को गौर से पढ़ना, परसेंटेज ऑफ मेल चिल्ड्रन पूछा है तो मेल चिल्ड्रन टोटल कितने हैं, दो, दो में से एक क्या है, अफेक्टेड है, कलर ब्लाइंड है, इसका मतलब 50% हो जाएगा। तो 50% चांस है कि लड़का क्या हो, कलर ब्लाइंड हो। तो क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है आपको, क्लियर। अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 आ जाएं। In a population of 1000 individual, 360 belongs to genotype AA, 480 heterozygous AA and the remaining 160 जो है small a small a. Based on this data, the frequency of allele A in the population is क्या होगी? हाँ भाई, ये हार्डी विनबर्ग का क्वेश्चन है। इस हार्डी विनबर्ग के क्वेश्चन में आपको याद क्या रखना है वो चीज देख लें, ठीक है। ए स्क्वायर की अगर बात करेगा तो इंडिविजुअल की फ्रीक्वेंसी की बात करेगा, जो पॉपुलेशन है उस पॉपुलेशन में इंडिविजुअल फ्रीक्वेंसी की बात करेगा। डोमिनेंट इंडिविजुअल फ्रीक्वेंसी बोलेगा तो उस केस में तो क्या कह देगा, ए स्क्वायर, हाँ है ना। रिसेसिव इंडिविजुअल फ्रीक्वेंसी बोलेगा तो फिर क्या कह देगा, ए स्क्वायर कह देगा, ठीक है। जिसको हार्डी विनबर्ग ने पी और क्यू के नाम से जाना था, ए स्क्वायर बोल दो या इसको पी स्क्वायर कह दो, एक ही बात है। ए स्क्वायर कह दो या इसको क्यू स्क्वायर कह दो। हेटेरोजाइगस इंडिविजुअल की फ्रीक्वेंसी की अगर बात करेगा तो क्या बोलेगा, टू पी क्यू कंडीशन जो है इसके द्वारा बताएगा। मैं बात कर रहा हूं इंडिविजुअल की फ्रीक्वेंसी, ठीक है। अब एलील फ्रीक्वेंसी की अगर बात करें ना तो एलील फ्रीक्वेंसी में स्क्वायर नहीं लगेगा, फिर डोमिनेंट एलील फ्रीक्वेंसी के लिए तो बोलेगा पी, रिसेसिव के लिए बोलेगा क्यू, और जो हेटेरोजाइगस केस है वो क्या कहलाएगा, टू पी क्यू कंडीशन कहलाती है। तो ये गौर कर लेना कि आपसे एलील फ्रीक्वेंसी पूछ रहा है या इंडिविजुअल फ्रीक्वेंसी दे रहा है, इनमें से कोई एक चीज आपको दी जाएगी, दूसरी आपको निकालनी होगी। और जो दो पैरामीटर हैं इसके फॉर्मूले वो आपको याद रखने हैं, ठीक है। P square plus two P Q plus Q square, ठीक है। तो इंडिविजुअल फ्रीक्वेंसी अगर निकालनी है तो, तो फॉर्मूला ये काम में लेना है आपको, हाँ या ना। एलीलिक फ्रीक्वेंसी अगर निकालनी है तो फिर आपको क्या लेना है, P plus Q equals to क्या है, 1 है। क्लियर होगी? तो ये दो फॉर्मूले यहाँ पर काम आएंगे। आइए अब क्वेश्चन पर आते हैं। क्या पूछ रहा है अपने को, फ्रीक्वेंसी ऑफ एलील ए पूछ रहा है। इसका मतलब एलीलिक फ्रीक्वेंसी की बात कर रहा है, इंडिविजुअल फ्रीक्वेंसी की बात नहीं कर रहा है। तो स्क्वायर वाला फॉर्मूला काम में नहीं लेना है। अपने को पता है जीनोटाइप ए ए जो है वो कितना है, 360 है, हाँ या ना। तो ए ए कितना हो गया बच्चों, ए ए मतलब ए स्क्वायर, या इसको क्या बोल दूं मैं, ए स्क्वायर कह दूं। ए स्क्वायर क्या है अपने पास में, 360 है।
लेकिन कितने में से 360 है? 1000 में से 360 है, समझ गए? तो फिर ए क्या आ जाएगा अपने पास में? Under root of 360 upon 1000। बोलो जी, 360 का अंडर रूट क्या आ जाएगा? हाँ बच्चों बताएं जरा, यहाँ पर एक जीरो से एक जीरो काट दें, 36 का अंडर रूट कितना आता है? 6 आता है। 100 का अंडर रूट कितना आता है? 10 आता है। तो फिर रिजल्ट क्या आ गया अपने पास में? 0.6। डोमिनेंट एलीलिक फ्रीक्वेंसी कितनी आ जाएगी? 0.6 आ जाएगी। ऑप्शन देख ले कौन सा है, ऑप्शन नंबर 3। समझ गए? तो ये हार्डी विनबर्ग में अगर आपको ये पता है ना कि क्वेश्चन क्या तो दे रहा है और क्या पूछ रहा है, ठीक है, इंडिविजुअल फ्रीक्वेंसी तो क्या होती है स्क्वायर की फॉर्म में, और जो एलीलिक फ्रीक्वेंसी है वो स्क्वायर की फॉर्म में नहीं लगानी है, बाकी सारे क्वेश्चन आपके ठीक हो जाएंगे। ऐसे क्वेश्चन में आपको टोटल इंडिविजुअल में से रेशियो इनका निकालना होता है। ओके, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Question number 11, a human female with Turner syndrome. हाँ भाई, अभी अपन ने बात की थी टर्नर सिंड्रोम के लिए कंडीशन क्या काम में ली जाती है? 44 प्लस एक्स जीरो, एक एक्स क्रोमोसोम की क्या हो जाती है यहाँ पर डेफिशिएंसी हो जाती है। Has 45 chromosome with X zero. हाँ भाई, एनसीईआरटी की लाइन नहीं है, ठीक है। 45 क्रोमोसोम विद एक्स जीरो कंडीशन इसमें पाई जाती है। अब बच्चा इसको कैसे रिलेट कर जाता है? 45 प्लस एक्स जीरो, नहीं साहब ये बात गलत है। इसका मतलब है टोटल क्रोमोसोम 45 है जिसमें एक्स जीरो सेक्स कंडीशन पाई जा रही है, इसका मतलब 44 प्लस 1 45, तो टोटल क्रोमोसोम 45 है, सही बात है। और कंडीशन कैसी है? एक्स जीरो कंडीशन पाई जा रही है, ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, ठीक है। अगले ऑप्शन भी चेक करने हैं। Has one additional X chromosome, no additional नहीं, एक एक्स क्रोमोसोम की कमी हो जाती है यहाँ पर। Exhibit male characters, male characters जो हैं वो अपीयर हो जाते हैं, नहीं ऐसा नहीं देखा जाएगा इसमें, रॉन्ग स्टेटमेंट है। Is able to produce children with normal husband, ठीक है, ये जो है ये चिल्ड्रन प्रोड्यूस कर सकती है, लेकिन अपने को पता है कि टर्नर सिंड्रोम के केस में तो एनसीईआरटी जो स्टेटमेंट कहती है, गौर करना इस पर, क्या होती है वो? स्टेराइल, स्टेराइल होती है। ओवरी कैसी होती है? रूडिमेंट्री, रूडिमेंट्री ओवरी। क्लियर हो गई बात? इसका मतलब है ये नॉर्मल चिल्ड्रन का प्रोडक्शन नहीं कर सकते, तो ये स्टेटमेंट भी क्या हो गया? रॉन्ग। तो करेक्ट कौन सा? ऑप्शन नंबर 1। अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Question number 12, a colour blind man marriage a woman with normal sight. हाँ जी, कलर ब्लाइंड क्या बताया है? मैन। आ जाएं, X C Y. Marry किसके साथ में कर रहा है? नॉर्मल वुमेन, नॉर्मल वुमेन ये हो गई। Who has no history of colour blindness, कोई भी हिस्ट्री नहीं है कलर ब्लाइंडनेस की इस वुमेन की, ठीक है। इसके पेरेंट्स जो हैं वो भी क्या हैं, नॉर्मल ही हैं, ठीक है। In her family what is the probability of their grandson being colour blind. अब इनके ग्रैंडसन जो होंगे वो कलर ब्लाइंड होने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, ठीक है। तो ग्रैंडसन में अगर मैं बात करूं, इस वाले केस में जो प्रोजेनी बनेंगी वो प्रोजेनी कैसी बनेंगी। अब फीमेल की अगर बात करें तो इस एक्स सी का इन दोनों के साथ में कर दें, X C X, X C X, ये तो डॉटर बनेंगी। और लड़कों की अगर बात करें तो X Y condition, X Y condition ये बनेगी। तो लड़कों से तो ये आगे जाने की संभावना होगी नहीं, ठीक है, लड़कों से तो ये करेक्टर आगे जाएगा नहीं। अब अगली पीढ़ी में इनसे जाने की संभावना क्या है, इनसे जाने की संभावना ये है, इस एक्स सी वाई जो डॉटर है, एक्स सी एक्स सॉरी, इस एक्स सी एक्स की मैरिज हो किसके साथ में, एक्स वाई के साथ में, ठीक है। तो फिर अब ग्रैंडसन पूछ रहा है लड़के कितने प्रभावित होने की संभावना है, लड़के मतलब इस वाई का इन दोनों के साथ में एक्स सी वाई और क्या बनेगा एक्स वाई, तो दो लड़के होने की संभावना यहाँ पर बनेगी। कलर ब्लाइंड कितना है, वन है दो में से, इसका मतलब जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा। ओके, ऑप्शन नंबर वन चला जाएगा। क्लियर, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Question number thirteen, an abnormal human baby with X X X sex chromosome was born due to, ठीक है, तो ह्यूमन का बेबी है, एबनॉर्मल है, कंडीशन कैसी है, ट्रिपल एक्स कंडीशन है। अब ये ट्रिपल एक्स कंडीशन किस कारण आई होगी, fusion of two ova and one sperm, एक स्पर्म दो ओवा को कैसे फर्टिलाइज कर सकता है, गलत बात है ना ये तो, क्योंकि एक स्पर्म पेनिट्रेट करता है किसको, एक ओवा को। Fusion of two sperm and one ova, एक ओवम को दो स्पर्म पेनिट्रेट नहीं कर सकते, याद करो फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन बन जाएगी, आया ना, तो ये स्टेटमेंट भी क्या है, रॉन्ग है। Formation of abnormal sperm in the father, father में एबनॉर्मल स्पर्म बनेगा, एबनॉर्मल स्पर्म बनेगा, इसका मतलब क्या होगा, या तो नॉर्मल स्पर्म क्या होता है, या तो उसमें एक्स आ जाए या फिर उसमें वाई आ जाए, तो ये तो नॉर्मल कहलाता है। एबनॉर्मल स्पर्म का क्या मतलब होगा, जो स्पर्म बनेगा उसमें क्या नहीं पाया जाएगा, कोई भी सेक्स क्रोमोसोम नहीं मिलेगा, कोई भी सेक्स क्रोमोसोम नहीं मिलेगा। और उधर फीमेल में क्या पाया जा रहा है, एक गैमेट में एक एक्स क्रोमोसोम, तो कंडीशन क्या आएगी, एक्स जीरो आएगी, टर्नर सिंड्रोम होने की संभावना यहाँ पर बढ़ती है, तो ये भी ट्रिपल एक्स के लिए रेस्पॉन्सिबल नहीं होगा। Formation of abnormal ova, abnormal normal ova तो केवल एक्स है, एबनॉर्मल ओवा का मतलब बच्चों दोनों सेक्स क्रोमोसोम एक में ही आ जाएं या फिर सेक्स क्रोमोसोम आए नहीं, दोनों ही क्या है, एबनॉर्मल ओवा कंडीशन है। Formation of abnormal ova in mother, अगर मदर में एबनॉर्मल ओवा बनता है और इधर जो है स्पर्म कैसा है, एक्स टाइप का स्पर्म है, क्योंकि स्पर्म एक्स टाइप का हो सकता है, वाई टाइप का हो सकता है। अब इनका अगर फ्यूजन होगा तो कंडीशन क्या बनेगी, एक्स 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 कंडीशन बनेगी। इसका मतलब इसके लिए करेक्ट कौन सा स्टेटमेंट हो जाएगा, option number four. Okay, easy है ना। हाँ, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, आ जाए। एलील्स are, तो इसकी डेफिनेशन आपको याद है, एलील क्या थी, होमोलोगस क्रोमोसोम पर सेम लोकस पर पाई जाने वाली जो स्ट्रक्चर है वो क्या कहलाती है, एलील या एलीलोमॉर्फ के नाम उनको जाना जाता है। ठीक है, तो क्या बोल दिया, एलील्स क्या है, different molecular form of a gene. एक जीन की डिफरेंट मॉलिक्यूलर फॉर्म है, क्या कहलाती है, एलील कहलाती है। ठीक है, अगला देखें, हेटेरोजाइगोट्स, एलील्स are हेटेरोजाइगोट्स होती हैं, जरूरी नहीं है। डिफरेंट फिनोटाइप, भिन्न फिनोटाइप प्रदर्शित करती हैं, सेम भी पैदा कर सकती हैं, जरूरी नहीं है डिफरेंट ही करें। True breeding homozygote, true breeding homozygote को रिप्रेजेंट करती है, हमेशा ट्रू ब्रीडिंग होमोजाइगोट हो, ये भी क्या है, गलत है। ठीक है, तो एक जीन की डिफरेंट मॉलिक्यूलर फॉर्म्स क्या कहलाती हैं, एलील्स कहलाती हैं। Option number first correct option हो जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। थ्योरेटिकल क्वेश्चन था ये, easy. Next, the movement of a gene from one linkage group to another is called. एक लिंकेज ग्रुप से अनदर लिंकेज ग्रुप पर किसका जाना, जीन का मूवमेंट होना क्या कहलाता है बच्चों, दिस इज नोन एज क्या कहलाता है, ट्रांसलोकेशन कहलाता है। ठीक है, क्रॉसिंग ओवर किसको बोला था, एक्सचेंज ऑफ क्रोमोसोमल सेगमेंट्स बोला था। ठीक है, मियोसिस के दौरान, ये सेल साइकिल के दौरान पढ़ी हुई बात है अपनी। ठीक है, अगली बात, ट्रांसलोकेशन, इन्वर्जन, डुप्लीकेशन, ये किसके एग्जाम्पल हैं, याद करो, म्यूटेशन के एग्जाम्पल बताए थे आपको। क्लियर, तो इसमें एक लिंकेज ग्रुप से अनदर पर जीन का जाना क्या कहलाता है, ट्रांसलोकेशन कहलाता है। इन्वर्जन का मतलब है सेगमेंट उल्टा होकर जुड़ जाता है। क्लियर, और यहां पर बात करें किसकी, डुप्लीकेशन की, तो एक आर्म जो है वो क्या हो जाती है, डुप्लीकेट हो जाती है। डुप्लीकेशन के रेस्पेक्ट में अगर बात करें तो जैसे ये क्रोमोसोम है, ठीक है, क्या पाया जा रहा है, one two three four five six seven eight, ये क्या पाई जा रही है, जीन। ठीक है, अब डुप्लीकेशन हो जाए, डुप्लीकेशन हो जाए मतलब एक आर्म का डुप्लीकेशन हो गया, क्या पाया जा रहा है, फाइव सिक्स सेवन एट, ये कंडीशन क्या कहलाती है, डुप्लीकेशन कहलाती है। डुप्लीकेशन के रेस्पेक्ट में एक चीज आपको याद रखनी है, अगर कोई रिसेसिव एलील पाई जा रही है तो डुप्लीकेशन के कारण वो अपने आप को क्या बना देगी, एक्सप्रेसिव बना देती है। अगर लीथल कंडीशन में है तो फिर ये जानलेवा भी बन सकता है। ठीक है ना, क्योंकि रिसेसिव अगर रिपीट हो जाता है तो अपने आप को क्या कर देता है, एक्सप्रेस कर देता है। इन्वर्जन में अपन ने क्या बोला था, जैसे ये क्रोमोसोमल सेगमेंट है, ठीक है, one two three four फाइव सिक्स ये पाए जा रहे हैं, ठीक है। इन्वर्जन का मतलब है कोई एक पार्ट सेंटर से टूट जाए या फिर टर्मिनल रीजन से टूट जाए और किस मैनर में अगेन जुड़ जाए, इसी पर रिवर्स मैनर में वन टू थ्री फोर टूटा था, फोर थ्री के रूप में जुड़ गया और ये फाइव सिक्स, तो ये क्या कहलाता है? इन्वर्जन कहलाता है। ट्रांसलोकेशन में क्या बोलेंगे? एक क्रोमोसोम से दूसरे पर जीन जो है वो मूवमेंट करती है, तो ऑप्शन नंबर वन चला जाएगा। अगले क्वेश्चन पे मूव करें, Question number sixteen, which is the most common mechanism of genetic variation in the population of a sexually reproducing organism? हाँ जी, इंडिविजुअल कैसे हैं? सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग इंडिविजुअल हैं। और मोस्ट कॉमन वे कौन सा होता है वेरिएशन का जो नॉर्मली चलता है? नॉर्मली कौन सा चलता है साहब, देख लें आप इसमें, genetic drift, recombination, transduction, chromosomal aberration. तो वेरिएशन आने का कारण कौन सा होता है? रिकॉम्बिनेशन। नॉर्मली यही चलता है और चांसेज ऑफ म्यूटेशन होने के कारण ये क्रोमोसोमल एब्रेशन भी हो सकता है। जेनेटिक ड्रिफ्ट भी क्या है, एक चांस कंडीशन ही कहलाती है, ठीक है। ट्रांसडक्शन भी क्या है, फॉरेन डीएनए का इंट्रोडक्शन कहलाता है किसी भी ऑर्गेनिज्म में। तो नॉर्मली कौन सा होगा, रिकॉम्बिनेशन चलेगा। अपने से यही पूछ रहा है कि मोस्ट कॉमन मैकेनिज्म पूछ रहा है, कॉमन मैकेनिज्म कौन सा है, रिकॉम्बिनेशन। ओके, अगला question, question number seventeen, multiple alleles are present. हाँ भाई, अगर एलील वर्ड बोल दिया ना तो एलील वर्ड के लिए लोकस आप अब चेंज नहीं करोगे। अगर लोकस चेंज हो जाएगी ना या क्रोमोसोम चेंज हो जाएगा तो फिर कंडीशन कैसी बन जाएगी, नॉन एलील कहलाएंगी, ये नॉन एलीलिक कंडीशन बन जाएगी। मल्टीपल एलील बोल दिया, इसका मतलब एक ही लोकस पर क्या पाई जा रही है, बहुत सारी एलील पाई जा रही हैं। At the same locus of the chromosome, बिल्कुल ठीक बात है, सेम लोकस पर होंगी। नॉन सिस्टर क्रोमेटिड गलत बात है, अगर लोकस अलग अलग होगी ऑन डिफरेंट क्रोमोसोम एलील हो ही नहीं सकती। At different loci on same chromosome, locus change नहीं होगी। अगर एलील बोलोगे तो लोकस क्या रहेगी, सेम रहेगी, तो आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर वन। ओके, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं, Question number eighteen, a man with blood group A marriage a woman with blood group B, what are the possible blood group of their offspring? हाँ जी, जैसा क्वेश्चन बोल रहा है वैसा बना दो जरा। हाँ, मैन का ब्लड ग्रुप क्या है, ए, वुमेन का ब्लड ग्रुप क्या है, बी। समझ रहे हो? इसका मतलब है मैन के ए ब्लड ग्रुप की कंडीशन क्या बनती है, आई ए आई ए, ये एलीलिक फॉर्म ए को बताएगी, या फिर दूसरा क्या बने, आई ए स्मॉल आई, ये भी ए ब्लड ग्रुप ही कहलाएगी। बी ब्लड ग्रुप के लिए कंडीशन क्या बनेगी, आई बी आई बी, या फिर क्या बन जाए, आई बी स्मॉल आई बन जाए, हाँ या ना जी। अब देखें पॉसिबल ब्लड ग्रुप ऑफस्प्रिंग में कौन से होंगे। अगर इस ए के साथ में कौन आता है, बी आता है, तो कंडीशन क्या बनती है, ए बी, ये ब्लड ग्रुप बनेगा। समझ रहे हो? अगली बात, ए के साथ में बी वही ए बी बनेगा, हाँ या ना। ए के साथ में कौन आ जाए, आई बी आ जाए, तो फिर से कंडीशन क्या बनेगी, ए बी वाली बनेगी। लेकिन इस आई ए के साथ में स्मॉल आई ए आ जाए तो फिर कंडीशन क्या बनती है, इसके साथ अगर स्मॉल आई आ जाए तो कंडीशन बनती है ए ब्लड ग्रुप। समझ रहे हो। अगली बात, आई ए के साथ में बी आ जाए ए बी बनेगा, आई ए के साथ में आई बी आ जाए ए बी बनेगा, ठीक है। आई ए के साथ में आई बी आ जाए ए बी बनेगा, लेकिन इस आई ए के साथ में आई आ जाए तो क्या बनेगा, ए, जो अपन ने पहले ही बना दिया है, कोई बड़ी बात नहीं है। इस आई के साथ में बी आ जाए तो फिर बच्चों क्या बनेगा, इसके साथ अगर ये कंडीशन आ जाए तो ब्लड ग्रुप बनता है बी, हाँ या ना। और लास्ट कंडीशन जो बनेगी वो लास्ट कंडीशन कौन सी कहलाएगी, अगर इस आई के साथ में स्मॉल आई आ जाए तो ब्लड ग्रुप क्या बनता है, ओ बनता है। इसका मतलब है ऐसी पॉसिबिलिटी अगर होगी पेरेंट्स में तो ब्लड ग्रुप प्रोजेनी में कैसा बनेगा, चारों ही प्रकार का बन जाएगा, A B, A B and O. Option number one जो है आंसर चला जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Question number 19, a gene showing codominance has, codominance दर्शा रही है, क्या होता है उसके पास, one allele dominant on another. Codominance में तो अपन ने क्या बोला था कि डोमिनेंस ही नहीं दर्शाएगी, दोनों इक्वली अपने आप को एक्सप्रेस करेंगी, तो ये बात तो गलत है। Alleles tightly linked on the same chromosome, एक ही क्रोमोसोम पर टाइटली लिंक्ड है, इस कंडीशन में भी जो है वो सेग्रीगेशन नहीं होगा, क्रोम किसकी बात नहीं होगी, कोडोमिनेंस की बात नहीं होगी। Allele that are recessive to each other, एक दूसरे के लिए रिसेसिव होती हैं, इसकी बात ये कोई कंसेप्ट बना ही नहीं। Both allele independently expressed in heterozygous condition, heterozygous condition for example AB blood group, तो ए भी एक्सप्रेस कर रहा है इक्वली, बी भी एक्सप्रेस कर रहा है, हाँ या ना। तो कोडोमिनेंस किसको दर्शाएगा, ऑप्शन नंबर 4 इसके लिए करेक्ट चला जाएगा। अगला question, question number 20, the term linkage was coined by, हाँ जी लिंकेज टर्म जो है वो किसने दिया है, तो क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ लिंकेज की बात करें तो शिटोन एंड बोवेरी आपको याद है, ठीक है। और लिंकेज पर एक्सपेरिमेंट की अगर बात करें तो कौन जाएगा, थॉमस हंट मॉर्गन चला जाएगा। और थॉमस हंट मॉर्गन जो है इन्होंने क्या दिया है, लिंकेज वर्ड जो है उसको भी कॉइंड किया है। तो आंसर क्या चला गया, ऑप्शन नंबर 1। ओके, हाँ तो बच्चों अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 आ जाए। Identify the correct order of organization of genetic material from largest to smallest. ठीक है जी, अब इस ऑर्डर में आप इन ऑप्शन को पढ़ोगे तो आपके सामने सबसे पहले आएगा जीनोम। जीनोम क्या आ जाएगा, सारा कंस्टिट्यूशन आ जाएगा, डीएनए कंटेंट एक इंडिविजुअल का जो है वो क्या कहलाता है, मिलकर जीनोम कहलाता है, सबसे बड़ा जीनोम होगा।
उसके बाद क्रोमोसोम आएगा, फिर जीन आएगी, फिर न्यूक्लियोटाइड्स आते हैं, ठीक है। तो ये एक ऑर्डर बनता है जिसमें हमने जो पूछा क्या है, लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, ठीक है, स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट पूछता तो सबसे पहले न्यूक्लियोटाइड रिवर्स ऑर्डर में आ जाता। ऑप्शन नंबर कौन सा चला जाएगा आंसर के रूप में, option number 3। Okay, next question, question number 22। In the following human pedigree the field symbol represent the affected individuals, identify the type of given pedigree. हाँ जी, पेडिग्री एनालिसिस को लेकर बच्चे बड़े बवाल में रहते हैं, बड़ी टेंशन इनको बनी रहती है। कुछ भी नहीं है एक्चुअल में पेडिग्री, तीन चार रूल है, इन रूल को याद रख लो, पेडिग्री अपने आप आ जाएगी, ठीक है। देखिए क्या है, अगर स्किपिंग ऑफ जनरेशन होता है, किसी एक जनरेशन में एक्सप्रेस नहीं हो रहा है, ठीक है, फिर अगली में हो गया, तो अगर पीढ़ी छूट रही है, स्किपिंग हो रही है जनरेशन में, तो ये रिसेसिव कहलाएगा। और अगर लगातार एक्सप्रेस होता जा रहा है तो ये क्या कहलाता है, डोमिनेंट कहलाता है। तो जो चार ऑप्शन में मिलेंगे ना, उनमें से आपको इसी प्रकार काटना है, डोमिनेंट रिसेसिव को काट दोगे, ऑटोसोमल और सेक्स लिंक्ड को काट दोगे, ठीक है, तो अपना आंसर आ जाएगा। क्लियर। अगली बात, स्किपिंग ऑफ जनरेशन अगर मिलेगा तो तो रिसेसिव नहीं होगी, स्पीकिंग स्किपिंग ऑफ जनरेशन तो डोमिनेंट, ठीक है। अगर मेल ज्यादा अफेक्टेड है फीमेल से तो, तो ये एक्स लिंक्ड कंडीशन कहलाएगी, और equally number of progeny affected है तो ये ऑटोसोमल कहलाती है। ये दूसरा नियम आपको याद रखना है, ठीक है जी। अगली बात, फीमेल से इनहेरिटेंस केवल फीमेल इंडिविजुअल में ही हो रहा है, मेल में नहीं हो रहा, तो इसको साइटोप्लाज्मिक या मैटरनल इनहेरिटेंस के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चौथा, फादर अफेक्टेड है, उससे फिर सन अफेक्टेड है, उससे फिर सन अफेक्टेड है, तो मेल से मेल में अगर इनहेरिटेंस हो रहा है तो ये क्या कहलाता है, वाई लिंक्ड इनहेरिटेंस कहलाता है। आ जाएं पेडिग्री को देखें आप। हाँ भाई, सबसे पहला देखें स्किपिंग ऑफ जनरेशन है क्या, पहली जनरेशन में है, दूसरी जनरेशन में पाया जा रहा है, हाँ या ना, लेकिन यहाँ पर देखें दूसरी जनरेशन में नहीं है, अगली जनरेशन में आ गया तो स्किपिंग है। यहाँ अगर देखें तो अगली जनरेशन में नहीं है करेक्टर, लेकिन उससे अगली में आ गया, इसका मतलब स्किपिंग ऑफ जनरेशन तो देखा जा रहा है। अरे बोलो भाई, तो स्किपिंग ऑफ जनरेशन है तो ये कैसा बन गया, रिसेसिव टाइप का बन गया। अब रिसेसिव तो डोमिनेंट को हटा दो यहाँ से, ये डोमिनेंट हट गया, रिसेसिव दो बचे, ऑटोसोमल है या एक्स लिंक्ड है, अब इसका पता कर लें, ठीक है। तो क्या देखेंगे अपन, ज्यादा अफेक्टेड कौन है, यहाँ पर मेल ज्यादा अफेक्टेड है, ठीक है, यहाँ पर मेल अफेक्टेड है, यहाँ पर फीमेल मेल अफेक्टेड है, क्लियर। अब अगर मैं यहाँ पर एलिलिक फॉर्म इनकी रख कर देखता हूँ तो उसको सेटिस्फाई करना भी जरूरी है, तो इसमें ये चीज भी आपको याद रखना है, एलिलिक फॉर्म रख कर देखनी है आपको। अगर मैं इसको क्या मानूं, एक्स लिंक्ड रिसेसिव मानूं, तो ये अगर एक्स लिंक्ड रिसेसिव है, ठीक है, तो ये तो अफेक्टेड बन गया ना, एक्स वाई, जैसे colour blind, colour blindness X C Y बन गया।
ये एक्स सी केवल किसमें जाएगा, बेटी में जाएगा, बेटे में तो एक्स सी जाएगा ही नहीं, तो ये सन अफेक्टेड कैसे हो गया यहाँ पर, तो ये सन अफेक्टेड हुआ है, इसका मतलब ये सेक्स लिंक्ड तो नहीं है, समझ रहे हो, क्योंकि बेटे में तो इस फादर का वाई जाएगा, वाई जाएगा, इसका मतलब ये आई कहाँ से है एलील, फिर क्लियर होगी। अगली बात, इसको अगर मैं क्या मान लूं, ऑटोसोमल मान लेता हूं, ऑटोसोमल अफेक्टेड है ना, ये रिसेसिव मानना है अपने को, ये क्या है अफेक्टेड, तो ये कंडीशन बनेगी, ठीक है। अब ये स्मॉल ए यहाँ आ जाए, स्मॉल ए यहाँ आ जाए, ये दोनों अफेक्टेड बने, ये अफेक्टेड नहीं है, इसका मतलब ये कंडीशन कैसी है, हेटेरोजाइगस कंडीशन है, ठीक है जी। तो यहाँ तो क्या बना होगा, ये बना होगा, यहाँ क्या बना होगा, ये कंडीशन बनी होगी, बोलो जी। अब ये हेटेरोजाइगस कंडीशन है, अब यहाँ प्रोबेबिलिटी क्या हो सकती है, दोनों में ही नहीं है डिसऑर्डर, इसका मतलब है ये कंडीशन हो सकती है यहाँ पर, ठीक है जी। ये ऐसा है, ये अफेक्टेड नहीं है, ये अफेक्टेड है, इसका मतलब है दूसरा क्या रहा होगा, हेटेरोजाइगस ही रहा होगा, तभी तो ये यहाँ पर स्मॉल ए स्मॉल ए बनेगा, क्योंकि एक ए यहाँ से आएगा, एक ए यहाँ से आएगा। तो कंडीशन फुलफिल कर कर देखनी है पेडिग्री एनालिसिस में, और कुछ भी नहीं है। तो अपन ने जब कंडीशन फुलफिल की तो अपने को पता लग गया कि ये डिसऑर्डर कैसा है, ऑटोसोमल रिसेसिव कहलाता है। ओके, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Question number 23, in a test cross involving F1 dihybrid flies, more parental type offspring were produced than the recombinant type. Parental type ज्यादा है, रिकॉम्बिनेंट कम बन रहे हैं, ठीक है। This indicate किसको दर्शाता है, तो याद करो लिंकेज की जहां पर अपन ने बात की थी, पेरेंटल टाइप ज्यादा बनता है, रिकॉम्बिनेंट 50% से कम बनता है, याद है ना आपको। अब इसमें भी दो कंडीशन आई थी, कंप्लीट लिंकेज होगा तो, तो क्या हो जाएगा, सारे पेरेंटल टाइप हो जाएंगे, रिकॉम्बिनेंट बनेगा ही नहीं, और इनकम्प्लीट लिंकेज होगा तो पेरेंटल ज्यादा बनेगा और दूसरा जो है रिकॉम्बिनेंट कम बनेगा। अब इसमें से ऑप्शन को आप स्टडी कर लो, कौन सा आ जाएगा। Chromosome fail to separate during meiosis, meiosis के दौरान सेपरेट नहीं हुए हैं। टू जीन आर लिंक्ड, जी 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 बिल्कुल लिंक्ड हैं, and present on same chromosome, एक ही क्रोमोसोम पर ये जीन पाई जा रही हैं। अब लिंक्ड बोल दिया, अगर किसी दूसरे ऑप्शन में क्या बोल देता इनकम्प्लीटली लिंक्ड, वो ज्यादा करेक्ट हो जाता है इस केस में, लेकिन इनकम्प्लीट लिंकेज ही कहीं भी ये बात नहीं कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा चला जाएगा इसके लिए, दूसरा। Both of the characters are controlled by more than one gene, एक जीन के द्वारा कंट्रोल्ड, पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस की यहाँ पर बात नहीं करेंगे, ये पॉलीजेनिक नहीं है सब। Two gene are located on two different chromosome, अलग अलग क्रोमोसोम पर लोकेटेड है, इसका मतलब लोकस उनकी अलग अलग है, लोकस अलग अलग है तो करेक्टर जो कंट्रोल करेंगे वो भी क्या हो जाएगा, अलग अलग हो जाएगा। क्लियर? तो आंसर कौन सा चला गया, ऑप्शन नंबर 2। ओके, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Question number 24, match the term in the column 1 with their description in the column second. यहाँ पर कुछ टर्म्स दी गई हैं, यहाँ उनका डिस्क्रिप्शन दिया गया है, इनको मैच करना है। डोमिनेंस, डोमिनेंस क्या होती है साहब? Many gene govern a single character, बहुत सारी जीन एक सिंगल करेक्टर को कंट्रोल करती हैं, तो ये तो क्या कहलाता है? पॉलीजेनिक कहलाता है। इसका मतलब डी का तो क्या आना चाहिए? वन आना चाहिए, हाँ या ना? In a heterozygous organism only one allele expresses itself. Heterozygous जो कंडीशन है, जैसे मैं टॉल प्लांट की बात कर लूं, टॉल और ड्वार्फ की, हेटेरोजाइगस क्या बनाता है? ये बनाता, हाँ या ना? इसमें केवल एक ही अपने आप को एक्सप्रेस कर रही है, लॉ ऑफ डोमिनेंस कहलाता कि नहीं? इसका मतलब डोमिनेंस ये कहलाती है, तो क्या आना चाहिए? ए का सेकंड आना चाहिए साहब, ठीक है। अगली बात, डोमिनेंस के आगे क्या आ जाएगा? Second. In a heterozygous organism both allele expresses themselves fully, बराबर एक्सप्रेस कर रही है, इसका मतलब ये कोडोमिनेंस कहलाता है। तो थर्ड का क्या हो जाएगा? कोडोमिनेंस। प्लियोट्रोपिक बच गया कौन सा? फर्स्ट आ गया, सेकंड, थर्ड, फोर्थ बच गया। प्लियोट्रोपिक क्या है? A single gene influence inheritance of many character, बिल्कुल ठीक बात है, एक सिंगल जीन बहुत सारे करेक्टर का इनहेरिटेंस अगर दर्शाती है तो ये क्या कहलाता है? प्लियोट्रोपी कहलाती है। बात समझ में आ गई? तो ये इनका मैच हो जाएगा two three four one, answer कौन सा हो जाएगा? Two three four one. Okay okay, यहाँ पर अब एक चीज मेरे को और भी बतानी है आपको, ठीक है, इनके एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं, ये तो कोई बात नहीं, सबको पता है कौन कौन से कोडोमिनेंस का example A B blood group है, एम एन ब्लड ग्रुप है, सबको पता है ना जी। प्लियोट्रॉपी जो है, इस प्लियोट्रॉपी में आपको एग्जाम्पल याद रखने हैं। प्लियोट्रॉपी के एग्जाम्पल लिख रहा हूं मैं यहाँ पर, ठीक है। Sickle cell anaemia, phenylketonuria, क्या बोला है? प्लियोट्रॉपी मतलब एक ही जीन है जो मैनी करेक्टर को इन्फ्लुएंस कर रही है। ऐसे ही ड्रोसोफिला में जो व्हाइट आई के लिए जीन होती है, ड्रोसोफिला, कौन सी gene? White eye, white eye के लिए रेस्पॉन्सिबल जो जीन है वो दूसरा करेक्टर और क्या दर्शाती है? डीपिगमेंटेशन भी दर्शाती है, डीपिगमेंटेशन को भी रिप्रेजेंट करती है। तो ये एग्जांपल है प्लियोट्रॉपी के। पॉलीजेनिक के भी एग्जांपल आपको याद रखने हैं। पॉलीजेनिक के एग्जांपल यहां लिख रहा हूं मैं आपको, kernel colour in wheat, kernel colour in wheat, याद है ना, इसमें पॉलीजेनिक में बेल शेप्ड ग्राफ बनता है, ठीक है जी। अगली बात, दूसरा एग्जांपल इसका very important, human skin colour, human skin colour, क्लियर? तो ये एग्जाम्पल इनके दोनों के प्लियोट्रॉपी और पॉलीजेनिक के याद रखने हैं आपको। अग-, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, question number 25। Which of the following most appropriate describes haemophilia? Repeat हो गए हैं, तीसरी बार आ गए हीमोफिलिक कंडीशन, ठीक है जी। कैसी कहलाती है? X linked recessive gene disorder, बिल्कुल ठीक बात है, एक्स लिंक्ड है, रिसेसिव जीन डिसऑर्डर भी कहलाता है। क्रोमोसोमल डिसऑर्डर है ये, ठीक है, क्रोमोसोमल गुणसूत्रीय विकार ये कहलाता है। क्रोमोसोमल डिसऑर्डर ठीक बात है, लेकिन बच्चों क्रोमोसोमल डिसऑर्डर में भी अपने किसकी बात की थी कि जीन रिलेटेड ये कहला रहा है या क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर रिलेटेड ये कहला रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर दो कंडीशन बन सकती हैं, तो ये ज्यादा बात तो ठीक है, लेकिन मोस्ट अप्रोप्रिएट पूछा है ना, तो उसके रेस्पेक्ट में पहला चला गया। तीसरा देखें, डोमिनेंट जीन डिसऑर्डर, ये तो साफ साफ ही गलत हो गया, रिसेसिव होती है, डोमिनेंट नहीं होती। रिसेसिव जीन डिसऑर्डर है, अब रिसेसिव तो ऑटोसोमल भी हो सकता है, सेक्स लिंक्ड भी हो सकता है, दो कंडीशन यहाँ भी बनती हैं। मोस्ट अप्रोप्रिएट पूछा है तो कौन सा हो जाएगा? नंबर 1। अच्छा क्वेश्चन है, NEET फर्स्ट 2016 में आया हुआ है। अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number 27। A tall tube breeding garden pea plant is crossed with dwarf tube breeding garden pea. When the F1 plant were self, the resulting genotype किस रेशियो में आएंगे? क्या कह रहा है? टीटी का क्रॉस किससे करवा दिया बच्चों? स्मॉल टी स्मॉल टी से। एफ वन कैसा प्रोड्यूस्ड हो गया और जो प्रोड्यूस्ड हुआ उसकी क्या करवा दी? सेल्फिंग करवा दी। तो अपने को जो इंडिविजुअल ऑब्टेन्ड होंगे वो कैसे होंगे? एक ऐसा, दो कैसे, हेटेरोजाइगस फॉर्म, एक कैसा, small T small T form, हाँ या ना? पूछ क्या रहा है अपने से? जीनोटाइप का रेशियो पूछ रहा है। जीनोटाइप मतलब one is to two is to one. अब ऑप्शन में मैच कर लें इसको, one is to two is to one, ये तो फिनो है, ये फिनो है, ये वन टू वन है, ये वन टू वन है, लेकिन इसमें एक क्या है? टॉल हेटेरोजाइगस। हेटेरोजाइगस फॉर्म तो कितनी आती है? दो आती है, इसका मतलब ये नहीं होगा। फिर ये हो जाएगा, देखो एक तो क्या है? टॉल होमोजाइगस, बिल्कुल टॉल होमोजाइगस है। दो क्या है? टॉल हेटेरोजाइगस, दो टॉल हेटेरोजाइगस है, और एक क्या है? ड्वार्फ कंडीशन है, एक ड्वार्फ कंडीशन है। तो ऑप्शन नंबर 4 जो है इसको अप्रोप्रिएटली डिस्क्राइब करेगा। ओके, अगले क्वेश्चन पे मूव करें, question number 27, pick out the correct statement. सही कथन का अपने को चुनाव करना है। हीमोफीलिया, चौथी बार हीमोफीली कंडीशन आ गई है। Haemophilia is a sex linked recessive disease, बिल्कुल ठीक बात है। Down syndrome is due to aneuploidy, aneuploidy के कारण होता है जी। एन्यूप्लोइडी यूप्लोइडी दो कंडीशन बनी थी ना, तो यूप्लोइडी में तो अपन ने क्या बोला था, टू एन प्लस एन हो जाना या टू एन माइनस एन हो जाना, ये कंडीशन क्या कहलाई थी? यूप्लोइडी, ठीक है। पूरा का पूरा क्रोमोसोमल सेट ही गायब हो जाना या ऐड हो जाना।
एक क्रोमोसोम में नंबर चेंज होने, हो जाना क्रोमोसोम के, ये क्या कहलाती है? एन्यूप्लोइडी कहलाती है। इसका मतलब है डाउन सिंड्रोम कैसी कंडीशन है? ट्राइसोमिक कंडीशन है, तो टू एन प्लस वन, एक क्रोमोसोम बढ़ रहा है यहाँ पर, तो एन्यूप्लोइडी का एग्जाम्पल है, बिल्कुल ठीक बात है। अगला देखें, phenylketonuria is a autosomal sex autosomal recessive gene disorder, बिल्कुल ठीक बात है। पीकेयू कैसा है? ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर कहलाता है। Sickle cell anaemia is an X linked, sorry X linked नहीं बच्चों, कैसा होता है ये? ये तो ऑटोसोमल रिसेसिव जीन डिसऑर्डर कहलाता है, एससीए, ठीक है। और एससीए में याद करो जो कंडीशन बनती है lethal H, H B S, H B S, ये कंडीशन लीथेलिटी प्रोड्यूस करती है, ठीक है। तो आंसर कौन सा चला जाएगा? पहला ठीक है, दूसरा ठीक है, तीसरा ठीक है। A B and C, A B and C are correct, option number 3। Next question, question number 28, which one of the following generate new genetic combination leading to the variation? किसके कारण वेरिएशंस प्रोड्यूस्ड होती हैं, ठीक है। तो वेरिएशंस किसके कारण होती हैं साहब? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कारण वेरिएशंस प्रोड्यूस्ड होती हैं, ठीक है। पार्थेनोजेनेसिस में वेरिएशन नहीं आती है, ये तो एक मोड है, एसेक्सुअल भी कह सकते हो, ठीक है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, वेजिटेटिव में भी नहीं आएगी क्योंकि एक ही पार्ट का प्लांट जो है वो फिर कंप्लीट में ग्रो कर रहा है, तो ये भी नहीं होगा। क्लियर। न्यूसेलर पॉलीएम्ब्रियोनी, इस न्यूसेलर पॉलीएम्ब्रियोनी के बारे में अपन थोड़ा सा डिटेल से बात करते हैं। ओके ओके, तो इसमें अपन क्या देखें, न्यूसेलर पॉलीएम्ब्रियोनी कैसे डिफाइंड होती है, क्या है न्यूसेलर पॉलीएम्ब्रियोनी? सीड डेवलपमेंट के दौरान, ठीक है, एक एडिशनल एम्ब्रियो प्रोड्यूस्ड होता है, किसके द्वारा? तो मेगा गैमेटोफाइट जो होता है उस मेगा गैमेटोफाइट के सराउंडिंग में क्या पाया जाता है? न्यूसेलर टिश्यू प्रेजेंट होता है। ये मेगा गैमेटोफाइट हो गया और इसके सराउंडिंग में क्या पाया जाता है? ये न्यूसेलर टिश्यू प्रेजेंट होता है। ये जो न्यूसेलर टिश्यू है ये एडिशनल एम्ब्रियो बना देता है। ये क्या कहला रहा है? न्यूसेलर टिश्यू, ठीक है। ये क्या बना देगा? Additional embryo, additional embryo. Clear. तो मेगा गैमेटोफाइट के सराउंडिंग में पाया जाने वाला जो न्यूसेलर टिश्यू होता है ये सीड डेवलपमेंट के दौरान एडिशनल एम्ब्रियो का फॉर्मेशन करता है, और ये जो एडिशनल एम्ब्रियो है ये जो पेरेंट है उसका ही क्लोन कहलाता है। क्लोन की अगर बात करेंगे तो किसकी बात नहीं करेंगे, जेनेटिक कॉम्बिनेशन या वेरिएशन की बात नहीं की जाएगी। क्लियर होगी? तो वेरिएशंस प्रोड्यूस अल्टीमेटली यहाँ पर नहीं होंगी। आंसर अपना क्या चला जाएगा? Sexual reproduction. Okay, next question पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा हो जाएगा? 29। आ जाए।
The mechanism that causes a gene to move from one linkage group to another, repeat हुआ है क्वेश्चन, पहले भी ऐसा क्वेश्चन आया था, क्या कहलाता है बच्चों? ट्रांसलोकेशन कहलाता है, ठीक है, ऑप्शन भी सिमिलर ही है। Next question, question number 30, a true breeding plant is, true breeding plant कौन सा है? Produce due to cross pollination. हाँ जी, क्रॉस की बात नहीं होगी यहाँ पर, ट्रू ब्रीडिंग में तो सेल्फ की बात होती है, हाँ या ना, तो ये तो गलत हो गया। Near homozygous and produce offspring of its own kind, अपने ही जैसी ऑफ स्प्रिंग बनाता है और नियरली होमोजाइगस बोला है, कहने का मतलब है यहाँ पर मे बी कुछ वेरिएशन आ सकती हैं, म्यूटेशन यहाँ पर हो सकता है, तो कंडीशन फुलफिल हो रही है ट्रू ब्रीडिंग प्लांट के लिए, ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट है, यही पूछ रहा है अपने को। फिर भी 3 और 4 को भी देखना है। ऑलवेज होमोजाइगस, हमेशा होमोजाइगस रिसेसिव हो in its genetic constitution, necessary नहीं है, wrong. One that is able to breed on its own, अपने आप ही ब्रीड कर जाए, अपने आप ब्रीड नहीं करेगा, ठीक है, तो ये कंडीशन भी रॉन्ग हो जाएगी। आंसर कौन सा चला जाएगा? Option number 2। Okay, next question पे मूव करें, question number 31, if a colour blind man marries a woman who is homozygous for normal colour blind vision, the probability of their son being colour blind. Question क्या कह रहा है, वही लिखते हुए चलो। If a colour blind man, man मतलब एक्स वाई, कैसा है? Colour blind, marriage a woman, एक वुमेन के साथ मैरी करता है, who is homozygous for normal vision, इसका मतलब है कैरियर ये नहीं है। The probability of their son, son की बात कर रहे हैं, इसका मतलब है ये जो वाई है, इस वाई का क्रॉस इन दोनों से करवाना है, एक कंडीशन ये, एक कंडीशन ये, दोनों ही कंडीशन क्या बनेंगी? सिमिलर बनेंगी, तो कोई भी कलर ब्लाइंड नहीं होगा, कोई भी कलर ब्लाइंड नहीं होगा, इसका मतलब है जीरो हो जाएगा, हाँ या ना। और अगर यहाँ सन की बजाय प्रोजेनी की बात कर लेता, प्रोजेनी की अगर बात करता तो फिर इन दोनों का क्रॉस इससे करवाना पड़ता है अपने को, एक कंडीशन ये बनती, एक कंडीशन है ये बनती, X C X, X C X, तो यहाँ भी क्या है 0% ही आता। लेकिन अगर सवाल में क्या कह देता, carrier for colour blindness, carrier for colour blindness अगर बात करें तो 4 में से 2 प्रोजेनी ऐसी हैं जो कलर ब्लाइंड है। और डॉटर कैरियर की अगर बात कर लेता, केवल क्वेश्चन में पूछ लेता कितनी बेटियां जो हैं वो कैरियर है कलर ब्लाइंडनेस के लिए, 100% हो जाता है, ठीक है। तो ये सिंपल सी बातें हैं, इनको याद रखना है आपको, सिली मिस्टेक है नहीं करनी है। अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number 32, Among the following character, which one was not considered by the Mendel in his experiment on pea? तो मेंडल ने जो हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट किया था, ईयर याद है ना, 1856 से लेकर 1863, ठीक है। तो ईयर याद रखनी है, यहाँ से क्वेश्चन भी बना हुआ है, अभी आगे आएगा।
कौन सा करेक्टर काम में नहीं लिया? ट्राइकोम्स ग्लैंडुलर और नॉन ग्लैंडुलर फॉर्म, ऐसा तो अपन ने कहीं पढ़ा ही नहीं है, मेंडल ने जो है इसको काम में नहीं लिया। सीड ग्रीन और येलो होते हैं, बिल्कुल काम में लिया था। पॉड इन्फ्लेटेड या कॉन्स्ट्रिक्टेड होते हैं, फूले हुए होते हैं या फिर पिचके हुए होते हैं, ये भी काम में लिया था। स्टेम टोल होता है, ड्वार्फ होता है, ये भी काम में लिया था। क्या काम में नहीं लिया? ट्राइकोम वाला करेक्टर काम में नहीं लिया। आंसर क्या चला जाएगा? वन चला जाएगा। और बोटनी आपने पढ़ी है तो ट्राइकोम्स के बारे में भी आप जानते हो, क्या कहलाते हैं ट्राइकोम्स? ट्राइकोम्स स्मॉल हेयर हैं, स्मॉल हेयर्स अराइज फ्रॉम, कहां से? Arise from epidermis, epidermis of plant. Plant के एपिडर्मिस से अराइज होने वाली स्ट्रक्चर क्या कहलाती हैं? ट्राइकोम्स कहलाती हैं। नेक्स्ट आ जाएं, अगला question, question number 33, a disease caused by an autosomal primary non disjunction. ठीक है जी, ऑटोसोमल नॉन डिसजंक्शन की वजह से ये बना है। तो क्लाइनफेल्टर तो सभी जानते हो, क्लाइनफेल्टर कंडीशन क्या है बच्चों? 44 प्लस एक्स एक्स वाई, ये कंडीशन आपको याद रखनी है, क्वेश्चन बनता है यहाँ से। ठीक है, टर्नर सिंड्रोम की कंडीशन भी सबको पता है, क्या है? 44 प्लस एक एक्स कम हो जाता है, एक्स से zero. Sickle cell anaemia autosomal है, डाउन सिंड्रोम ऑटोसोमल है। ठीक है, लेकिन सिकल सेल एनीमिक कंडीशन में तो क्या हो गया था, वो पॉइंट म्यूटेशन की बात हुई थी। ठीक है, लेकिन यहाँ तो नॉन डिसजंक्शन की बात हो रही है। नॉन डिसजंक्शन का मतलब सेपरेशन नहीं होगा, दोनों ऑटोसोम एक जगह ही चले जाएंगे। तो 21 की जो ट्राइसोमी बनती है, 21 ट्राइसोमी किसको रिप्रेजेंट करेगी? नॉन डिसजंक्शन कंडीशन को। आंसर क्या चला जाएगा? Option number 4। Okay, next question पे मूव करें, question number 34। Question number 34, thalassemia and sickle cell anaemia are caused due to a problem in globin molecules. ठीक है, सबको पता है थैलेसीमिया में भी ग्लोबिन चेन जो है उस पर इफेक्ट देखेंगे, सिकल सेल एनीमिया में भी ग्लोबिन चेन पे इफेक्ट देखेंगे। Select the correct statement, correct का पता करना है। Both are due to quantitative defect in globin chain synthesis. Quantitative की अगर बात करें तो थैलेसीमिया कैसा है? क्वांटिटेटिव है। ठीक है, एक ग्लोबिन चेन जो है वो नहीं बनेगी, एक का फॉर्मेशन होगा, तो ये क्वांटिटेटिव कहलाती है। लेकिन जो सिकल सेल एनीमिया ये कैसी है? क्वालिटेटिव है, पॉइंट म्यूटेशन है ये, क्वालिटेटिव।
तो पहला ऑप्शन क्या हो गया? रॉन्ग। अगला देखें, thalassemia is due to less synthesis of globin molecule. Thalassemia में ग्लोबिन मॉलिक्यूल कम बन पाते हैं, कम बन पाते हैं तो चैन का फॉर्मेशन नहीं होगा, तो ये क्वांटिटेटिव है, ये बात बिल्कुल ठीक है। Sickle cell anaemia is due to quantitative, sickle cell anaemia तो कैसा है? क्वालिटेटिव है, ये गलत हो गया यहाँ पर। Both are due to qualitative, दोनों क्वालिटेटिव नहीं है, थैलेसीमिया क्वांटिटेटिव है, तो ये भी गलत हो गया। आंसर कौन सा चला जाएगा? Option number 2। Easy question है, थ्योरेटिकल है, इन लाइंस को आप अच्छे से पढ़ें आप, ठीक है। तो इन दोनों में अंतर क्या है? सिकल, ये जो डिसऑर्डर्स दिए हैं ना, इस डिसऑर्डर से आप मान के चलो क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा, तो इन एनसीईआरटी के डिसऑर्डर को बहुत अच्छे से पढ़ना है बच्चों आपको, ओके। अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Question number 35, the genotype of a husband and wife are, blood group के लिए बात कर रहा है, ठीक है, हस्बैंड का ये है, वाइफ का ये है। Among the blood type of their children how many different genotype and phenotype are possible, कितने डिफरेंट जीनो और फिनो बनेंगे, ठीक है। तो इसको मैं चेकर बोर्ड मेथड के द्वारा या सिंपली अगर आपको प्रैक्टिस हो गई है तो डायरेक्ट भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो हस्बैंड का क्या बता दिया, आई ए है और दूसरा आई बी कंडीशन है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, आई ए है, यहाँ पर क्या है, स्मॉल आई कंडीशन कहलाती है। ये क्या बनेगा, आई ए आई ए, ये क्या बनेगा, आई ए आई बी, ये क्या बनेगा, आई ए स्मॉल आई, और इसका इसके साथ होगा, इस ब्लॉक में आएगा तो आई बी स्मॉल आई। बोलो भाई, तो जीनोटाइप तो चार बन रहे हैं, अलग अलग हैं सारे जीनोटाइप। जीनोटाइप कितने बन गए, चार बन गए साहब, क्लियर। अब फिनो और देखो, ये ब्लड ग्रुप कौन सा है, ए, ठीक है, ये कौन सा है, ए, इसका मतलब दो तो क्या बन रहे हैं, ए ब्लड ग्रुप, क्लियर। ये कैसा है, ए बी ब्लड ग्रुप, और ये कैसा है, बी ब्लड ग्रुप, ये कैसा कहलाएगा, बी ब्लड ग्रुप कहलाएगा। तो फिनो की अगर बात करूं तो फिनो कितने बने हैं, फिनो बन जाएंगे यहाँ पर 3, जीनो 4 फिनो 3, जीनो 4, यहाँ पर जीनो 3, जीनो 4 फिनो 3, ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट चला जाएगा। 4 जीनो 4 फिनो ये भी गलत है, और 3 जीनो 4 जीनो बनेंगे सब, ठीक है। Option number 2 is correct. Next question, question number 36, which one from those given below is the period for Mendel's hybridization experiment. अभी अभी मैंने बात की थी इसके बारे में, ईयर याद रखनी है आपको 1856 टू 1863, और अगर ईयर इस डाटा के रूप में नहीं दे तो आप कंडक्टिंग एक्सपेरिमेंट का ड्यूरेशन याद रखें 7 ईयर, क्लियर। तो कौन सा चला जाएगा, 1856 से 1863, ऑप्शन नंबर 4 करेक्ट हो जाएगा। Next question, Thirty seven, which of the following pair is wrongly matched? कौन सा जो है वो रॉन्गली मैच्ड है? X zero type of sex determination grasshopper में पाया जाता है, ये तो करेक्ट बात है। ये सेक्स डिटर्मिनेशन के एग्जांपल अच्छे से याद रखने हैं भैया आपको। चार प्रकार का सेक्स डिटर्मिनेशन बताया है, X X X Y, X X X zero, Z Z Z W और Z Z Z zero type, ठीक है। तो चारों प्रकार के एग्जाम्पल भी आपको याद रखने हैं, किसमें मेल होमोजाइगस होती है, किसमें फीमेल होमोजाइगस होती है, ये याद रखना है आपको। थॉमस हंट मॉर्गन लिंकेज के बारे में बताया, ठीक बात है। एबीओ ब्लड ग्रुप कोडोमिनेंस दर्शाता है, बिल्कुल एबी ब्लड ग्रुप दर्शाता है। Starch synthesis in pea multiple allele को बताता है, नहीं, ये बात क्या हो जाएगी, रॉन्ग। अपने से क्या पूछ रहा है, रॉन्गली मैच्ड पूछ रहा है, रॉन्गली मैच्ड कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर। ओके, इसमें अपन एक चीज और मैं आपको बता दूं, स्टार्च सिंथेसिस इन पी, ठीक है। पी में स्टार्च सिंथेसिस की अगर बात करेंगे तो साइज ऑफ स्टार्च ग्रेन की अगर मैं बात करूं, साइज ऑफ स्टार्च ग्रेन, ठीक है, तो इसमें एक इंटरमीडिएट साइज और भी बनती है, और इंटरमीडिएट साइज जब बनती है तो जीनोटाइप क्या कहलाता है, बीबी कंडीशन कहलाती है। लार्ज कब बनेगा, बीबी होने पर। स्मॉल कब बनेगा, स्मॉल बी स्मॉल बी होने पर। लेकिन ये आ जाएगा तो इंटरमीडिएट साइज बनेगी, इसका मतलब दोनों के बीच की बन रही है। दोनों के बीच का बनने का मतलब हो गया साइज ऑफ स्टार्च ग्रेन किसको रिप्रेजेंट करता है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस को रिप्रेजेंट करता है। क्लियर। अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number thirty eight, select the correct statement. सही कथन का पहचान करनी है अपने को। Spliceosome take part in the translation, translation में पार्टिसिपेट नहीं करता है, ये तो क्या करवाता है स्प्लाइसियोसोम, पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन में मदद करता है, पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। अगली बात, transduction was discovered by S Altman. S Altman के द्वारा ट्रांसडक्शन डिस्कवर नहीं किया गया है, ट्रांसडक्शन को डिस्कवर किया है किसने, Norton Zinder and Joshua Lederberg, Joshua Lederberg के द्वारा। तो ये स्टेटमेंट भी क्या हो गया, रॉन्ग। पहला अपने आप में वैसे ही रॉन्ग है। पुनेट स्क्वायर वाज डिस्कवर्ड बाय, हाँ भाई रेगिनाल्ड सी पुनेट, कहाँ के ब्रिटिश साइंटिस्ट हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Franklin Stahl coined the term linkage, no linkage के वर्ड की अगर बात करें तो ये किसने दिया है, मॉर्गन ने, ये दिया है साहब मॉर्गन ने। अब यहाँ पर एक एडिशनल इंफॉर्मेशन, वैसे बॉटनी में आपने अच्छी तरह पढ़ा होगा इसको, मोलिकुलर बायोलॉजी में, spliceosome take part in the translation. क्या है स्प्लाइसियोसोम? इस स्प्लाइसियोसोम के लिए बात याद रख लेना, यूकैरियोट्स जो हैं उसमें हैवी मॉलिक्यूल होता है, ये हैवी मॉलिक्यूल कॉल्ड एज क्या कहलाता है? स्प्लाइसियोसोम, स्प्लाइसियोसोम, ठीक है। और ये जो हैवी मॉलिक्यूल स्प्लाइसियोसोम है फॉर्म्ड फ्रॉम किससे बनता है? एस एन आर एन ए से ये बनता है। Clear? S N R N A क्या बोलेंगे बच्चों? एस एन आर एन ए बोलेंगे इसको। और क्या करवाता है ये? जो प्री ट्रांसक्रिप्शन है उस प्री ट्रांसक्रिप्शन के दौरान इंट्रॉन को रिमूव आउट करवाता है, रिमूव इंट्रॉन, इंट्रॉन फ्रॉम किससे बच्चों? Pre mRNA, pre mRNA से इंट्रॉन को रिमूव करवाने का काम करवाता है। ओके, तो ये अपना 38 का आंसर कौन सा चला गया? Option number 3। ओके, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा बच्चों? 39। सेलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट, सही का मेल करना है। थॉमस हंट मॉर्गन ट्रांसडक्शन के विषय में बताए, अभी अभी बात की थी अपन ने ट्रांसडक्शन के विषय में, तो नॉर्टन जिंडर और किसने बताया? जोशुआ लेडरबर्ग ने। ठीक है, दोबारा नहीं लिखेंगे, वहां लिख दिया था मैंने। अगली बात, ग्रेगर जॉन मेंडल ने ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में बताया है। नो, इन्होंने तो हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट किया था। ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में किसने बताया है? ग्रिफिथ ने, फ्रेडरिक ग्रिफिथ। ओके, तो पहला गलत है, दूसरा गलत है। F two into recessive parent, F two का रिसेसिव पेरेंट से ये तो एक टेस्ट क्रॉस बनता है, डाई हाइब्रिड क्रॉस बोला है, ये भी रॉन्ग हो गया। राइबोजाइम न्यूक्लिक एसिड होता है, एग्जैक्टली ठीक बात है, राइबोजाइम न्यूक्लिक एसिड है एक, और राइबोजाइम को क्या कहा जाता है? कैटालिटिक आरएनए भी कहा जाता है। और ये कैटालिटिक आरएनए कहाँ पाया जाता है? ये ribozyme present in ribosome, ribosome में ये प्रेजेंट होता है। और क्या करवाता है? Join amino acid, join amino acid peptide chain का फॉर्मेशन ये करवाएगा। क्लियर हो गई बात? तो कैटालिटिक आरएनए हो गया, राइबोसोम में प्रेजेंट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं, question number 40। Which of the following characteristic represent inheritance of blood group in human? Human में ब्लड ग्रुप के इनहेरिटेंस को कौन सा रिप्रेजेंट करता है? तो डोमिनेंसी दर्शाता है। अगर कंडीशन बच्चों याद करो, आई ए स्मॉल आई आती है तो डोमिनेंसी है ना, ए इसके ऊपर डोमिनेंट है, डोमिनेंसी दर्शाता है। को डोमिनेंसी दर्शाता है, याद करो आई ए आई बी कंडीशन आती है तो दोनों अपने आप को क्या करती हैं, इक्वली एक्सप्रेस करती हैं, ठीक है।
मल्टीपल एलीलिज्म भी दर्शाता है। तीन एलील है ना इसके लिए, कौन कौन सी, आई ए बी है, आई बी भी है और स्मॉल आई भी कहलाता है, तो मल्टीपल एलील को भी दर्शाता है। इनकम्प्लीट डोमिनेंस ऐसा इसमें नहीं देखा जाएगा और पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस जो है वो भी नहीं देखी जाएगी। तो आंसर कौन सा चला गया, A B and C. Option देख ले, ए बी सी कहां पर आ रहा है, ऑप्शन नंबर 3। ओके, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number 41। A woman has an X linked condition on one of the X chromosome. एक एक्स क्रोमोसोम पर क्या है, एक्स लिंक्ड कंडीशन है। This chromosome can be inherited by, किसके द्वारा इसको इनहेरिटेड किया जाएगा? तो वुमेन के पास एक्स लिंक्ड कंडीशन है। फॉर एग्जांपल आप मान लो एक एक्स पर क्या पाई जा रही है, एक्स सी कलर ब्लाइंडनेस की जीन पाई जा रही है। अब किसके द्वारा इसको इनहेरिट किया जाएगा? Only grand children, both son and daughter. तो अपन क्या देखें, अगर फॉर एग्जांपल ये मैरिज इसके साथ हुई, अब ये जो एक्स सी है इस एक्स सी के अगली जनरेशन में बेटे में जाने की संभावना है या बेटी में जाने की संभावना है? अगर बेटे की बात करेंगे तो यहाँ से वाई आएगा और यहाँ से एक्स सी आएगा, इसका मतलब है सन में ये एक्स सी जा सकता है, तो सन में इसका इनहेरिटेंस हो सकता है। अगर मैं डॉटर में बात करूं तो फादर से एक्स आएगा और मदर से एक्स सी आने की संभावना भी बनती है, इसका मतलब है डॉटर की अगर बात करें तो डॉटर में भी इनहेरिटेंस देखा जाएगा। तो इनहेरिटेंस किसके द्वारा होगा इस कंडीशन का? बोथ सन एंड डॉटर के द्वारा। ऑप्शन नंबर 2 जो है करेक्ट चला जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं, question number 42। A gene locus has two allele A and A. If the frequency of dominant allele is कितनी है 0.4, डोमिनेंट एलील की फ्रीक्वेंसी कितनी बताई है 0.4, then what will be the frequency of homozygous dominant condition की बात कर रहे हैं। तो मैंने पहले ही बता दिया था आपको, हार्डी विनबर्ग नियम की अगर बात करें तो इसमें दो कंडीशन आपको याद रखनी है, एलीलिक फ्रीक्वेंसी की बात कर रहे हैं या इंडिविजुअल फ्रीक्वेंसी की बात कर रहे हैं। क्लियर? यहाँ पर पूछा गया है what will be the frequency of homozygous dominant heterozygous condition and homozygous recessive individuals. Individual frequency की बात कर रहा है, इसका मतलब स्क्वायर फॉर्म की ये बात करेगा, पी स्क्वायर की बात कर रहा है, क्यू स्क्वायर की बात कर रहा है, टू पी क्यू की बात कर रहा है। क्लियर? इन द पॉपुलेशन आ जाए, जीन लोकस दो एलील ए और ए, फ्रीक्वेंसी ऑफ ए कितनी बता दी, कैपिटल ए कितना है 0.4 है। इसका मतलब है अब अपन स्मॉल ए निकाल सकते हैं, यहाँ पर स्मॉल ए इक्वल टू क्या बोलेंगे, 1 माइनस ए, 1 माइनस ए कितना आ जाएगा 0.6 आ जाएगा। तो ए भी आ गया, ए भी आ गया। अब अपने से सबसे पहले पूछा क्या है, होमोजाइगस डोमिनेंट। होमोजाइगस डोमिनेंट मतलब ए स्क्वायर की बात करेगा, ए स्क्वायर कितना हो जाएगा 0.4 का होल स्क्वायर हो जाएगा, हाँ या ना। तो ये कितना आ गया अल्टीमेटली 0.16 आ जाता है। तो पहला ऑप्शन तो हो गया 0.16, पहले में 0.16 देखिए कहां पर है, तीन में है, तो तीसरा ऑप्शन नहीं होगा। अगला देखें क्या पूछा है, हेटेरोजाइगस। हेटेरोजाइगस कंडीशन, इसका मतलब है two P Q, two P Q कितना हो जाएगा, टू इंटू पी कितना है बच्चों, कैपिटल पी, ए से रिलेट करेंगे 0.4, और यहाँ पर स्मॉल ए कितना है 0.6, हाँ भाई सिक्स फोर जा twenty four, twenty four into two forty eight, लेकिन दो डेसिमल और लगाने पड़ेंगे इसके, तो ये कितना हो जाएगा 0.48। तो सेकंड पर 0.48 आना चाहिए, सेकंड पर 0.48 इन दोनों में आ रहा है, इसका मतलब ये आंसर नहीं होगा, ये आंसर नहीं होगा, लेकिन इसमें फर्स्ट में 0.36 आ रहा है, तो आंसर कौन सा चला जाएगा, 1 चला जाएगा। लास्ट वाला भी देख लेते हैं, क्या पूछा है, होमोजाइगस रिसेसिव पूछा है, होमोजाइगस रिसेसिव ए का होल स्क्वायर पूछा है, ए कितना है 0.6, होल स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा बच्चों 0.36। आंसर कौन सा चला गया, ऑप्शन नंबर 1। केवल ये बात याद रखनी है, एलीलिक फ्रीक्वेंसी की बात कर रहा है या इंडिविजुअल फ्रीक्वेंसी की बात कर रहा है। ओके, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Question number 43, variation caused by mutation as proposed by the Hugo de Vries. Hugo de Vries ने जो Variation की बात की है, म्यूटेशन के कारण होने वाली जो Variation है वो कैसी होती है, रैंडम और डायरेक्शन लेस कहलाती है। थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, डायरेक्ट याद रखना है। Clear. Next question 44, what is the genetic disorder in which an individual has an overall masculine development, gynecomastia and is sterile? Complete line कहां से उठाई हुई है, एनसीईआरटी से ली गई लाइन है। और ऐसा किसमें देखा था, ऐसा उसमें देखा था। मैं अब आपसे एक सवाल पूछ लेता हूं, ऐसा किसमें देखा था, ऐसा उसमें देखा था जिसमें कंडीशन क्या पाई जा रही थी, 44 प्लस एक्स एक्स वाई कंडीशन पाई जा रही थी। बताइए 44 प्लस एक्स एक्स वाई कहां पर पाया जाता है, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम। आंसर कौन सा चला जाएगा, option number 4। Okay, next question, question number 45, the frequency of recombination between gene pair on the same chromosome as a measure of distance between the between gene was explained by. ऐसा इसका मतलब इस कंप्लीट डेफिनेशन को अपन ने पढ़ा तो अपने को पता चल गया किसकी बात कर रहा है, लिंकेज मैप की। और लिंकेज मैप की अगर मैं बात करूं तो लिंकेज मैप को किसने डिस्कवर किया है, थॉमस हंट मॉर्गन के जो स्टूडेंट हैं, कौन, अल्फ्रेड स्टूटिवेंट, उन्होंने डिस्कवर किया है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट चला जाएगा। Okay, next question, question number 46, in Antirrhinum a red flower was crossed with white flower and F1 generation pink flower obtained. When pink flower were self, the F2 generation shows white, red और pink flower. Choose the incorrect. Incorrect का पता करना है। ये ऊपर जो क्वेश्चन इसने बोला है उसका सिंपल सा मीन क्या है, रेड का क्रॉस किससे करवा दिया है, a red flower is crossed with white flower, small R small R से क्या बन गया है, आर आर बन गया। ये आर आर क्या कहलाता है, पिंक कहलाता है। इसका क्रॉस किससे करवा दिया है, वही सेल्फिंग हो गई है, हाँ या ना। तो अब जो ऑब्टेन्ड होंगे वो कैसे कहलाएंगे, एक तो आर आर बनेगा, दो पिंक कंडीशन बनेगी और एक है आर आर व्हाइट कंडीशन बनेगी। क्लियर। ये किसको बताता है, पिंक का मतलब क्या हो गया, रेड और व्हाइट के बीच का कहला गया। ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस को बताता है। अब इनकम्प्लीट डोमिनेंस आप देख लें, पहले ऑप्शन में क्या करा है, ratio of F two is one upon four red, red बनेगा, टू अपॉन फोर पिंक बिल्कुल बनेगा, वन अपॉन फोर व्हाइट बनेगा, बिल्कुल ठीक बात है, तो वन चला जाएगा। क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, इनकरेक्ट पूछा है, सॉरी इनकरेक्ट पूछा है, इसका मतलब ये तो करेक्ट है, ये आंसर नहीं जाएगा।
Law of segregation does not apply, अगर सेग्रीगेशन अप्लाई नहीं होगा तो गैमेट कैसे बनेंगे, गैमेट अगली जनरेशन में कैसे जाएंगे, तो ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया। This experiment does not follow the principle of dominance, dominancy को नहीं दर्शाता, किसको दर्शाता है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस को दर्शाता है। तो this experiment does not follow principle of dominance, ये इनकरेक्ट हो गया। Pink colour in F one is due to incomplete dominance, ये तो अपन बात कर ही रहे हैं, तो ये बात तो ठीक है। इनकरेक्ट पूछा है, इनकरेक्ट का मतलब कौन सा चला जाएगा, ऑप्शन नंबर 3। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं, question number 47, what map unit is a adopted in the construction of the genetic map. Genetic map में क्या मैप यूनिट जो है वो काम में ली जाती है। देखें आप, a unit of distance between gene on the chromosome representing 1% crossing over. याद करो 1 centimorgan is equals to 1% crossing over, तो पहला स्टेटमेंट ही सही हो जाएगा। बाकी के स्टेटमेंट को आप पढ़ेंगे तो 1 centimorgan equals to 1 map unit जो है वो आपको नहीं दिखाई देगा, 1% क्रॉसिंग ओवर के इक्विवेलेंट नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर forty, 47 question का आंसर क्या चला गया, 1। Next question, question number 48, select the incorrect. Incorrect का पता करना है। In domesticated fowl sex of a progeny depends on the type of sperm rather than the egg. Domesticated fowl की अगर बात करें तो कैसा सेक्स डिटर्मिनेशन पाया जाता है, Z Z Z W type पाया जाता है, ठीक है। और इस Z Z Z W type की अगर मैं बात करूं तो ये कंडीशन किसको रिप्रेजेंट करती है, होमोजाइगस सेम टाइप के क्या बनाते हैं मेल में, तो ह्यूमन के केस में तो जो ओवा बने थे वो सिमिलर टाइप के होमोजाइगस कंडीशन को रिप्रेजेंट कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर स्पर्म जो है वो क्या होते हैं, सेम होते हैं। ये मेल को रिप्रेजेंट करेगा, मेल क्या होता है, होमोजाइगोसिटी को रिप्रेजेंट करता है, और फीमेल किसको रिप्रेजेंट करती है, हेटेरोजाइगोसिटी को। अब क्या कह रहा है, in domesticated fowl sex of progeny depend on type of sperm. No, sperm का टाइप तो सेम है, इसका मतलब फाउल में जो है मुर्गियों में वो सेक्स किस पर डिपेंड करता है, टाइप ऑफ ओवा पर डिपेंड करता है। पहला क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट, वही अपने से पूछा है, ऑप्शन नंबर 1 चला जाएगा, लेकिन बाकी के तीन ऑप्शन भी पढ़ने पड़ेंगे साहब। देखें आप, human male have one of their sex chromosome much shorter than the other, एक क्रोमोसोम शॉर्टर होता है। ह्यूमन मेल की अगर बात करूं तो ये दो पाए जाते हैं, शॉर्टर क्रोमोसोम कौन सा कहलाता है, वही कहलाता है। तो स्टेटमेंट क्या है, सही है, इनकरेक्ट पूछ रहा है अपने से। Male fruit fly is heterogametic, male fruit fly heterogametic होती है। मेल फ्रूट फ्लाई में X X X Y type of sex determination पाया जाएगा, तो मेल फ्रूट फ्लाई का एक्स वाई बन जाएगा, दो अलग अलग प्रकार के गैमेट बनेगा, इसका मतलब हेटेरोगैमेटिक होता है, ये बात भी सही है, इनकरेक्ट पूछ रहा है। In male grasshopper 50% of sperm have non sex chromosome, 50% sperm जो होते हैं उनमें नॉन सेक्स क्रोमोसोम होते हैं। ग्रासहोपर की बात करें तो अभी क्वेश्चन भी पहले आया था, एक्स जीरो कंडीशन पाई जाती है, एक तो सेक्स क्रोमोसोम होता है और दूसरा कैसा है, नॉन सेक्स क्रोमोसोम यहाँ पर कहलाता है। तो ये भी क्या हो गया, करेक्ट। इनकरेक्ट कौन सा हो गया, 48 का आंसर चला गया 1। ओके, तो बच्चों ये जो 48 क्वेश्चन अपन ने किए हैं ये 2013 से लेकर 2019 तक जो क्वेश्चन आए हुए हैं NEET के एग्जाम में, 16 में दो बार हुई थी, तो 8 सालों में क्वेश्चन कितने आए हुए हैं 48। लेकिन यहाँ पर आप याद रखें लास्ट ईयर 2019 की अगर मैं बात करूं तो इस अकेले चैप्टर से क्वेश्चन कितने आए हुए हैं, 7 क्वेश्चन अगले चैप्टर से आए हुए हैं। ठीक है, तो आप मान के चले 7 टू 8 का मार्जिन इस चैप्टर का चलता है। बहुत अच्छे से इसको प्रिपेयर करना है। क्लियर। अब स्टूडेंट कॉर्नर, कॉर्नर में एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको और डिलीवर कर देता हूं। आपकी CLC जो है ऑनलाइन क्लासेज चला रही है। 16 अप्रैल को पहला बैच था, 27 अप्रैल को दूसरा बैच था और तीसरा फेज जो है वो हमने सेवन्थ ऑफ मई से चालू कर दिया है। ठीक है, अब इनके जो पेपर डिस्ट्रीब्यूशन है वो पेपर किस दिन होने हैं, माइनर कब होने हैं, वो आपको लाइव के दौरान बता भी दिया गया है और उसका नोटिफिकेशन भी हमारी C L C live dot in पर है। इसके अलावा आपकी CLC ने इलेवेंथ ऑफ मई से जो है वो क्रैश कोर्स की स्टार्टिंग भी कर दी है और अब जो है फर्स्ट माइनर उसका कंप्लीट होने वाला है। तो एटीन्थ ऑफ मई से जो है क्रैश कोर्स का सेकंड फेज हमारा जो है वो चालू होने जा रहा है। ओके, तो बाकी मस्त रहें, स्वस्थ रहें और अच्छे से तैयारी करते रहें। Thank you बच्चों।